जनवरी के बाद जब स्प्रिंग फॉल का समय आता है, हमारे पौधे जो हैं अपनी सारी पत्तियाँ गिराने लगते हैं, बिल्कुल पतझड़ सा माहौल हो जाता है। आज के वीडियो में मैं आपको ऐसे फर्टिलाइज़र बताने वाली हूँ जो सारे होममेड हैं। इनमें से किसी भी एक फर्टिलाइज़र का यदि आप सहारा लेंगे तो आने वाले स्प्रिंग फॉल में आपका पौधा सुरक्षित रहेगा, स्वस्थ रहेगा और नए नए शूट्स भी निकालेगा। आप ये उन पौधों को भी दे सकते हैं जो डोरमेंसी से बाहर आए हैं। इसके लिए सबसे पहले आपको चाहिए चुकंदर। एक चुकंदर ले लीजिए और इसे आप एक लीटर पानी में भिगो करके एक दिन के लिए रख दीजिए। अगले दिन आप पानी को छान लीजिए और छान करके उस पानी को आप अपने सभी उन पौधों को दे दीजिए। जैसे देखिए ये गुलाब में अभी नई नई शूट्स आ रही हैं, दोबारा फ्लावरिंग का समय हो गया है। ये जो चुकंदर है इसमें एंटीऑक्सीडेंट और एंटीबैक्टीरियल चीज़ें होती हैं जो आपके पौधे को सुरक्षित करती हैं। इसमें मौजूद जो पोटेशियम है ये न्यू फ्लावरिंग को लेने में आपको मदद करेगा। ये नेचुरल एनपीके है। कल के कमेंट सेक्शन में मैंने देखा था कि किसी ने पूछा था क्या नेचुरल एनपीके हम घर में बना सकते हैं। हाँ, इन चीज़ों से हम नेचुरल एनपीके यानी कि नाइट्रोजन, फास्फोरस और पोटेशियम की कमी को पूरा कर सकते हैं। केमिकल फर्टिलाइज़र ज़रूर जल्दी असर दिखाते हैं, लेकिन आपके पौधे को बहुत बार ऐसा होता है कि नुकसान भी पहुंचाते हैं। यदि आप ज़्यादा केमिकल फर्टिलाइज़र का इस्तेमाल करते हो तो जब मौसम चेंज होता है उस समय आपका पौधा बहुत जल्दी मरने लगता है। देखिए करीब इतना मैंने ले लिया और इसमें अब करीब एक गिलास के करीब मैं पानी मिला दूंगी। यदि आप पानी नहीं मिला करके ऐसे भी स्प्रे करते हैं और ये लिक्विड सिर्फ 24 घंटे पुराना है तो कोई नुकसान नहीं होगा, लेकिन 24 घंटे से ज़्यादा यदि आपने भिगो कर रखा है तो बिना पानी मिलाए हुए आप अपने पौधों को ये ना दें, क्योंकि जब कभी हम किसी चीज़ को फर्मेंटेशन के लिए या भिगो कर रखते हैं तो एक प्रकार का गैस उसमें बनता है जो डायरेक्टली यूज़ करने से कई बार हमारे पौधों के लिए नुकसानदेह भी होता है। देखिए कुछ इस तरीके से एक ग्लास मैंने दे दिया। मेक श्योर करें कि जब आप ये फर्टिलाइज़र दे रहे हैं उसके पहले आपके पौधे की जो मिट्टी है वह गीली ना हो, बिल्कुल ड्राई हो और एक सप्ताह पहले ही आपने कोई खाद दिया हो, यानी कि तीन चार दिन पहले कोई खाद ना दिया हो। कम से कम एक वीक का गैप ज़रूर मेंटेन करना चाहिए किसी भी खाद को देने के लिए। देखिए जैसे ये रोज़ पर न्यू शूट्स आ रहे हैं, ऐसे ही जो पौधे आपके डोरमेंट में चले गए थे उन पर न्यू शूट्स आ रहे हैं। जैसे मैंने अपराजिता पर परसों तरसों आपको दिखाया था, गुड़हल पर न्यू शूट्स आ रहे हैं और भी बहुत सारे पौधे हैं, मोगरा है, उन सबको यदि आप ये देंगे तो जो न्यू शूट्स आ रहे हैं वह पीले पड़ के गिरेंगे नहीं और पौधा सुरक्षित होगा। देखिए ये जो गुलाब का पत्ता है ये इस पर जो है फंगस सा अटैक हो गया था और सारे पत्ते देखिए कितने हरे हरे हैं, यानी कि स्प्रे करने से आपका पौधा बहुत हद तक बचा रहता है यदि इससे आप स्प्रे करते हैं। अब बात यह है कि कितने दिनों में इस्तेमाल करना है, इसको हर सप्ताह आप इस्तेमाल कर सकते हैं। नॉर्मल पानी तो आप देते ही हैं अपने पौधे को, क्यों ना इसे ही दिया जाए। अब देखिए ये है केले का छिलका।
केले में बहुत ही पर्याप्त मात्रा में पोटेशियम होता है। जो पौधे कलियाँ बनाने लगे हैं उन्हें पोटाश की ज़रूरत होती है, आपको पता ही है। पोटाश जो काम करता है वही काम ये केले का छिलका भी करता है। इसमें भी उपयुक्त मात्रा में पोटेशियम है जो आपके पौधे को चाहिए। वैसे तो बहुत सारी चीज़ें हैं इसमें, नाइट्रोजन है, फास्फोरस है, आयरन भी है, कैल्शियम भी है, लेकिन पोटेशियम उतना है जितने में आपके पौधे में कलियाँ ज़्यादा से ज़्यादा बन पाएंगी। अब इसको आप क्या करेंगे, ठीक वही फॉर्मूला अपनाइए। यदि 24 घंटे पहले भिगोया है आपने तो डायरेक्टली इस्तेमाल कीजिए। यदि थोड़ी देर हो चुकी है, 48 घंटे हो चुके हैं, तो करीब इतना पानी ले लीजिए और इसमें और पानी भर दीजिए, यानी कि हाफ से ज़्यादा मैंने पानी भरा है भर के। और जिन पौधों में कलियां बनने लगी हैं, जैसे कि मेरे गुलाब में आप देख रहे हो नई कली बनी है, और भी सारे पौधों को आप दे सकते हो जो कलियों के स्टेज पर है, जिनमें अब आपको फ्लावरिंग लेना है। केले के छिलके से आप और भी सारे फर्टिलाइज़र बना सकते हो, जैसे इसे ड्राई करके आप पाउडर बनाकर रख सकते हैं, एक एक चम्मच हर एक वीक आप दे सकते हैं। यदि आप बिल्कुल ऑर्गेनिक करना चाहते हैं, बिल्कुल भी नहीं चाहते केमिकल फर्टिलाइज़र का इस्तेमाल करें, तो ये सारे फर्टिलाइज़र स्लो, स्लो रिलीज तो ज़रूर होते हैं, लेकिन आपके पौधे के लिए कोई नुकसान नहीं देते हैं। देखिए ये है सरसों की खली। सरसों की खली का इस्तेमाल सर्दियों में, खासकर अभी सर्दियां थोड़ी कम होने लगी हैं, अभी एक बार आप इस्तेमाल कर लेंगे तो आपको 30-40 दिनों तक एनपीके से युक्त कोई खाद देने की ज़रूरत नहीं पड़ेगी। सरसों की खली में पर्याप्त मात्रा में नाइट्रोजन, फास्फोरस और पोटेशियम होता है, जो पौधे के किसी भी स्टेज पर दिया जा सकता है। इसको आप क्या करेंगे, करीब 10 गमले के लिए मैंने 50 ग्राम भिगो लिया है। इसे रात भर भिगोने के बाद अगले दिन इसे डबल ट्रिपल पानी मिलाइए। कहने का मतलब है आप अपने अनुसार ये देख लेना, इसका थिक लेयर नहीं होना चाहिए। मोटी लेयर यदि बन जाएगी तो गमले के ऊपर एक परत सी बन जाएगी और फिर फंगस क्रिएट होगा। तो इस बात का ध्यान रखें कि बहुत ही पतली सी घोल बनाएं। यदि आपको लगता है ये घोल ज़्यादा बन गया है तो इसे रख दीजिए और एक वीक बाद और ज़्यादा पानी मिलाकर यूज़ कीजिए। अब इसे कहाँ नहीं यूज़ करना है मैं आपको बता देती हूँ। जो जेड वगैरह प्लांट होते हैं या फिर अडेनियम है या फिर इंडोर प्लांट है, उन पर इसे नहीं यूज़ करना है आपको। आप चाहें तो इसमें एक चम्मच नीम की खली मिला करके यूज़ कर सकते हैं। ये सरसों की खली बहुत आसानी से आपको नर्सरी पे मिल जाएगा। आप एक चीज़ और कर सकते हैं कि मिक्सी में इसका पाउडर बना लीजिए, ग्राइंड कर लीजिए और पाउडर एक चम्मच आप डायरेक्टली गमले में डाल सकते हैं, महीने में सिर्फ एक बार। अभी सर्दियों में, गर्मियों में इसकी, इसका जो रेशियो है वो अलग रहेगा। अभी क्योंकि सर्दियां आप जाने के ओर हैं, लेकिन पतझड़ के समय में अपने पौधे को बहुत स्ट्रेंथ देने की ज़रूरत आपको पड़ती है। देखिए जो गुड़हल का पौधा है ये देसी गुड़हल है, इसको मैंने ट्रिम कर दिया था और इसमें नए शूट्स निकलने लगे हैं। जब पौधा, पौधे को हम ट्रिम करते हैं और नए शूट्स आते हैं उस समय बहुत स्ट्रेंथ की ज़रूरत पड़ती है। ऐसे में आपको ज़रूर अपने पौधे को बहुत ही उचित मात्रा में ऑर्गेनिक फर्टिलाइज़र देना चाहिए।
प्याज के छिलके में उपयुक्त मात्रा में नाइट्रोजन, फास्फोरस और पोटेशियम होता है। ये एंटीऑक्सीडेंट भी होता है, आपके पौधे को बहुत सारे कीट पतंगों से भी बचाता है। इसको क्या कीजिए, दो प्याज के छिलके ले लीजिए, पाँच गमले के लिए बता रही हूँ, रात भर पानी में भिगो दीजिए। फिर आप देखेंगे इसके पानी का कलर जो है रेड होता जा रहा है, यानी इसके जो लाल कण है वो पानी में मिलते जा रहे हैं। अब इसे आप चाहें तो डायरेक्टली यूज़ कर लें, चाहे तो स्प्रे कर लें। बाद में जो प्याज के छिलके बच जाएंगे उनको आप क्या करेंगे कि दो तीन बार यूज़ करने के बाद आप गमले में ही कहीं मिट्टी में दबा देंगे या फिर कंपोस्ट बिन में डालेंगे। देखिए ये जो मेरे फ्लावर्स आपको दिख रहे हैं, इस पर ऑर्गेनिक फर्टिलाइज़र का ही मैं इस्तेमाल करती हूँ, कभी भी केमिकल फर्टिलाइज़र मैं नहीं डालती हूँ। ये रीज़न है कि मेरे पौधे कभी ख़राब नहीं होते, चाहे मौसम कितना भी चेंज होता रहे। रेयरली ऐसा होता है कि पौधे मरते हैं। पत्तियां भी आपको लश ग्रीन नज़र आएंगी। ऑर्गेनिक फर्टिलाइज़र के बहुत सारे फ़ायदे होते हैं। एक तो बजट फ्रेंडली होता है, हम अपने किचन से कर सकते हैं, प्लस क्रिएटिविटी बहुत है इसमें। कहने का मतलब है प्याज के छिलके को यदि मैंने सुखा लिया, सुखाकर पाउडर बनाकर रख लिया, लो जी घर में एनपीके तैयार हो गया। तो ये सब आप क्रिएटिव चीज़ें करेंगे तो gardening बहुत ही ज़्यादा इंटरेस्टिंग लगेगा। इस तरीके से इसे भिगो करके आप पानी ले लीजिए और इसको डायरेक्टली आप जड़ों में डालिए। देखिए जड़ों का बहुत विकास होगा। इसमें जो फास्फोरस है वह आपके प्लांट की जो स्टेम है उसको मोटा करने में मदद करता है। यदि रात भर भिगोया है तो डायरेक्टली डालिए, दो तीन दिन पुराना है तो कभी डायरेक्टली मत डालिए, फिर आप ज़रूर उसमें पानी मिला लीजिए। ये जो चार पांच खाद मैं आपको बता रही हूँ, जो प्याज के छिलके हैं या केले के छिलके हैं, इनको आप हर एक वीक इस्तेमाल कर सकते हैं। बाद में जो ये बच गया है इसमें आप दो तीन बार यूज़ कीजिए, फिर कंपोस्ट बिन में डालिए।